Hello everyone, my name is Vinay Biswas. आज हम लोग डिस्कस करेंगे फोर्क सिस्टम कॉल C में कैसे इम्प्लीमेंट होता है, ठीक है। तो हम लोग फोर्क का यूज करके C में कुछ प्रॉब्लम देखेंगे, ठीक है, और देखेंगे कैसे ये हम C लैंग्वेज में प्रोसेस क्रिएट करते हैं, ठीक है। पिछले क्लास में हम लोगों ने देखा था कि फोर्क सिस्टम कैसे कॉल करता है लिनक्स में, ठीक है। अभी हम लोग देखेंगे C में कैसे हम child process क्रिएट करते हैं यूजिंग फोर्क, ठीक है। तो कुछ एग्जाम्पल देखेंगे इसका हम लोग, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो बेसिकली जो फोर्क सिस्टम कॉल होता है तो इसमें बेसिकली कोई पैरामीटर नहीं होता है, ठीक है, ये वॉइड होता है, ठीक है। और ये इसको जब आप कॉल करते हैं तो कुछ ये रिटर्न करता है, वो इंटीजर टाइप ऑफ का वैल्यू रिटर्न करता है, ठीक है। तो इसका रिटर्न टाइप क्या होगा, इंट होगा, ये इंटीजर टाइप का कुछ वैल्यू रिटर्न करेगा, ठीक है। और ये कोई भी पैरामीटर इसका कोई भी आर्गुमेंट ये नहीं एक्सेप्ट करता, ये वाइड होता है, ठीक है। तो बेसिकली इसका अगर आपको यूज़ करना ये सिस्टम कॉल फोर्क, तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो लाइब्रेरी फाइल है उसको अपने C प्रोग्राम में इंक्लूड करना पड़ेगा। जैसे स्टूडियो डॉट एच तो आप जानते हैं, प्रिंट एफ स्कैनएफ के लिए यूज करते हैं। यहाँ पे दो एडिशनल हेडर फाइल है, पहला जो है वो C slash types dot H और दूसरा जो है uni S T D dot H, ठीक है। तो ये हेडर फाइल हमेशा हम इंक्लूड करेंगे अगर मुझे इस सिस्टम कॉल को, फोर्क सिस्टम कॉल को यूज़ करना है, ठीक है। रीज़न ये है कि जैसे ये जो सिस्टम कॉल है फोर्क, वो क्या करता है, वो रिटर्न करता है एक इंटीजर, वो बेसिकली उसका जो टाइप होता है वो P I D underscore T, basically वो क्या करता है, वो प्रोसेस I D return करता है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, ये P I D underscore T ये बेसिकली एक डेटा टाइप होता है, ठीक है, एक इंटीजर तरह का ही डेटा टाइप होता है, ठीक है। तो ये जो इसका जो टाइप होता है वो कहाँ डिफाइन होता है, ये ये sys slash types dot H header file में डिफाइन होता है। इसलिए हम क्या करते हैं, इस हेडर फाइल को इंक्लूड करते हैं, ठीक है। दूसरा जो हेडर फाइल है वो है uni S T D dot H. इसमें क्या होता है कि ये जो सिस्टम कॉल होता है वो इसी में डिफाइंड होता है हेडर फाइल में, uni S T D dot H में। इसलिए क्या करते हैं हम, ये दो एडिशनल जो फाइल हैं header file hash include sys dot sys slash types dot H और uni S T D dot H, ये दोनों को इंक्लूड करते हैं। रीजन कि इसमें क्या होगा, sys slash types dot H में आ, इसका रिटर्न टाइप होगा फोक का, और इसमें क्या होगा, फोर्क का जो डेफिनेशन होगा वो डिफाइंड है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम लोग सिंटैक्स देखते हैं। ये जो लिनक्स सिस्टम में बेसिकली इसका सिंटैक्स क्या होता है कि ये रिटर्न टाइप होगा P I D underscore T, basically ये इंटीजर टाइप ही है, और ये फोक सिस्टम कॉल है, ठीक है। तो बेसिकली ये क्या करेगा, इस तरह का जो वैल्यू है वो रिटर्न करेगा, ठीक है।
अब यहाँ पे एक चीज़ और है कि ये जो फोक system Call है वो बेसिकली क्या है, वो अनयूजुअल है। अनयूजुअल थोड़ा सा इसलिए है कि बेसिकली क्या करता है कि ये दो बार रिटर्न करता है, ठीक है, ये दो बार वैल्यू रिटर्न करता है। जनरली आप जानते होंगे कोई भी फंक्शन क्या कॉल क्या करता है, एक ही बार कुछ वैल्यू रिटर्न करता है। अगर कुछ रिटर्न कर रहा है वो तो एक ही बार रिटर्न करता है। लेकिन ये क्या है, ये थोड़ा सा अनयूजुअल इन द सेंस कि ये दो बार वैल्यू रिटर्न करता है। अगर ये सक्सेसफुल है, सक्सेसफुल का मतलब अगर पेरेंट से अपने चाइल्ड क्रिएट कर लिया, ठीक है, तो सक्सेसफुल हो गया ये, ठीक है। तो अगर ऐसा है कि अगर आपने फोक का यूज़ किया है पेरेंट टू चाइल्ड क्रिएट करने के लिए और ये चाइल्ड सक्सेसफुली क्रिएट हो गया, तो बेसिकली क्या करता है कि दो बार रिटर्न करता है, एक बार पेरेंट को, दूसरा बार चाइल्ड को, ठीक है। तो बेसिकली क्या रिटर्न करता है ये हम लोग देखेंगे कि ये क्या करता है कि जिस प्रोसेस ने कॉल किया है इस system Call को, उसको भी कुछ वैल्यू रिटर्न करता है। ये किसने कॉल किया है फो को, ये पेरेंट प्रोसेस, और जो नया चाइल्ड प्रोसेस क्रिएट हुआ है उसको भी ये कुछ वैल्यू रिटर्न करता है, ठीक है। तो ये थोड़ा ये थोड़ा आप समझिएगा कि ये थोड़ा सा अनयूजुअल लगेगा, आपको थोड़ा सा डिफरेंट लगेगा, क्योंकि ऐसा आपने कभी नहीं पढ़ा होगा कि एक जो फ़ंक्शन है वो क्या कर रहा है, दो बार रिटर्न कर रहा है, ठीक है। लेकिन यह फोर के साथ ये ऐसा होता है, तो इसलिए फोर को हम क्या करते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट तरह का हम फ़ंक्शन मानते हैं, ठीक है। तो यही आप कंफ्यूजन पैदा करेगा। तो इस चीज़ को आप समझ लीजिए कि ये क्या करता है, पेरेंट और चाइल्ड, मतलब जिसने चाइल्ड को क्रिएट किया उस पेरेंट को, और जो चाइल्ड क्रिएट हुआ है उसको भी, न्यूली क्रिएटेड प्रोसेस, ये दोनों को क्या करता है, कुछ रिटर्न करता है। क्या रिटर्न करता है आगे हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो चाइल्ड को बेसिकली क्या करता है, ये जीरो रिटर्न करता है, और पेरेंट जिसने चाइल्ड को क्रिएट किया उसको क्या रिटर्न करता है, इस चाइल्ड का प्रोसेस आईडी रिटर्न करता है, जो कि हम लोग आगे देखेंगे, ठीक है। तो child process returns zero and parent process returns a number greater than zero. वो नंबर क्या होगा, बेसिकली पीआईडी ऑफ चाइल्ड होगा, ठीक है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, आगे हम लोग इसको और भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। अगर कोई एरर है, मान लीजिए कि अगर आ, कुछ कारणवश अगर ये नया चाइल्ड क्रिएट नहीं हो पाया, ये चाइल्ड क्रिएशन फेल कर गया, तो बेसिकली क्या करेगा, ये माइनस वन रिटर्न करेगा पेरेंट को, ठीक है। ये पेरेंट को माइनस वन रिटर्न करेगा, और ये चाइल्ड प्रोसेस तो क्रिएट ही नहीं होगा, तो ये चाइल्ड को तो कुछ रिटर्न करने का सवाल ही नहीं होता है, ठीक है। तो बेसिकली ये दो बार रिटर्न करता है, एक बार पेरेंट को रिटर्न करता है, पेरेंट वो जो कि चाइल्ड क्रिएट कर रहा है जिसने इस system Call को कॉल किया है, और दूसरा चाइल्ड जो क्रिएट हुआ है, दोनों को रिटर्न करता है, ठीक है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल से हमने एक दिखलाया है, कि जैसे ये system Call, ये जैसे इसने फोक system Call use किया पेरेंट ने, तो पेरेंट का आईडी है टू थ्री फोर, तो एक चाइल्ड क्रिएट हो गया जिसका आईडी है नाइन नाइन नाइन, ठीक है। तो अब ये क्या करेगा, ये जो system Call है ये दोनों को रिटर्न करेगा। चाइल्ड को क्या देगा, ये जीरो रिटर्न करेगा। अगर ये सक्सेसफुली चाइल्ड क्रिएट हो गया तो इसको जीरो रिटर्न करेगा और इसको एक नंबर रिटर्न करेगा that is greater than zero. तो ये कौन सा नंबर ग्रेटर देन जीरो है, ये है basically PID of the child, ठीक है। तो इसको क्या रिटर्न करता है पेरेंट को, पीआईडी ऑफ द चाइल्ड, ठीक है। तो ये बेसिकली इस फंक्शन system Call का नेचर है कि जब भी आप पेरेंट को ये सक्सेसफुल होता है, अगर ये सक्सेसफुली चाइल्ड क्रिएट कर लेता है, ठीक है, अगर पेरेंट से चाइल्ड क्रिएट हो गया तो ये पेरेंट को जो चाइल्ड क्रिएट हुआ उसका जो पीआईडी होता है वो रिटर्न करता है और चाइल्ड को ये ज़ीरो रिटर्न करता है, ठीक है। तो ये यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट है, अनयूजुअल है इस चीज़ को, लेकिन समझने की ज़रूरत है कि ये दोनों को रिटर्न करता है, ठीक है। अब जैसे कैसे ये बेसिकली system Call काम करता है आप समझ लीजिए इसको। तो मान लीजिए कि ये पेरेंट प्रोसेस रन कर रहा है, एक प्रोग्राम है, प्रोग्राम जब रन करता है तो प्रोसेस बन जाता है, तो ये रन कर रहा है और यहाँ पे आपने इस सिस्टम को कॉल किया, फोक system Call. तो ये क्या होगा कि जब ये आप कॉल करेंगे तो क्या होगा, पेरेंट का एक आइडेंटिकल कॉपी बनेगा, ठीक है। तो अब ये इस system Call के बाद अगर ये सफ, ये सक्सेसफुल है system Call, तो क्या होगा कि अब मेरे पास दो प्रोसेस हैं, एक ओरिजिनल प्रोसेस जो कि पेरेंट है, दूसरा प्रोसेस जो क्रिएट हुआ है जो कि क्या है, पेरेंट का ही कॉपी है। देखिए ये चाइल्ड क्या है, ये पेरेंट का ही एक कॉपी है, एग्जैक्ट द सेम कॉपी, ठीक है। तो अब क्या हो गया, मेरे पास दो प्रोसेस हो गए, ठीक है, दोनों एग्जैक्टली सेम है, ठीक है। अब क्या होगा कि चाइल्ड और पेरेंट हमने जैसा कि डिस्कस किया था कि इस, जब क्रिएट होते हैं तो दोनों का प्रोग्राम काउंटर क्या होता है, सेम होता है। प्रोग्राम काउंटर का मतलब नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो एग्जीक्यूट होगा दोनों का वो सेम होगा। तो यहाँ के बाद का जो इंस्ट्रक्शन होगा, ये system Call के बाद का जो इंस्ट्रक्शन होगा वही क्या होगा, दोनों का इंस्ट्रक्शन होगा जो दोनों एग्जीक्यूट करेंगे। मतलब ये जो स्टेटमेंट है P I D is equal to something parent में, और यही स्टेटमेंट चाइल्ड में भी है, तो दोनों क्या करेगा, इसी स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करेगा। मतलब इसके बाद का जस्ट जो इमीडिएट जो इंस्ट्रक्शन है इस system Call के बाद का, वो क्या करेगा, दोनों क्या करेगा, उसी को एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। तो पेरेंट भी इसी लाइन को एग्जीक्यूट करेगा, पीआईडी असाइनमेंट वाला जो पार्ट है पीआईडी असाइनमेंट, और चाइल्ड भी इसी को एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। सो यहाँ पे लिखा है कि ये क्या करता है system call, two identical copy of the address space, ठीक है। अब एक पेरेंट का हो गया, दूसरा क्या हो गया, चाइल्ड का हो गया, ठीक है। One for parent and one for the child, ये अब रहेगा इसके बाद। और दोनों का जो एग्जीक्यूशन होगा वो कहाँ से होगा, नेक्स्ट जो स्टेटमेंट system Call के बाद का जो है दोनों उसको एग्जीक्यूट करेंगे। तो इसके बाद का स्टेटमेंट कौन सा है, ये वाला स्टेटमेंट है, तो दोनों इसी को एग्जीक्यूट कराएगा, ठीक है।
अब क्या होगा कि जैसे कि जब ये system Call क्या करता है, ये चाइल्ड को कितना रिटर्न करता है, ये ज़ीरो रिटर्न करता है, और पेरेंट को कितना रिटर्न करता है, चाइल्ड का आईडी। सो ये जो पेरेंट को जो रिटर्न कराया इसने थ्री फोर फाइव सिक्स, ये बेसिकली क्या है, ये इस चाइल्ड का आईडी है, ठीक है। तो ये जब क्रिएट हो जाता है चाइल्ड, इसका मतलब कि ये system Call अगर सक्सेसफुल है तो इसको ज़ीरो रिटर्न कराता है, इसको क्या रिटर्न कराता है, ये इसका चाइल्ड का आईडी, ठीक है। तो इसने रिटर्न कराया है। अब इसके बाद का जो स्टेटमेंट होगा वो क्या होगा, जैसे यहाँ पे इसने ये system Call के बाद ये वाला जो स्टेटमेंट है नेक्स्ट क्या होगा, दोनों का एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। दोनों का जो स्टेटमेंट होगा वो इसके बाद का जो स्टेटमेंट होगा ये एग्जीक्यूट होगा, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है कि ये ज़ीरो रिटर्न करेगा और ये अब इसके बाद का जो स्टेटमेंट होगा चाइल्ड क्या रन कराएगा इस system Call के बाद ये स्टेटमेंट, और पेरेंट भी क्या करेगा, इसी को रन कराएगा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा कि अब ये इसको रन कराएगा तो यहाँ पे क्या है, पी I D zero है नहीं, यहाँ पे क्या है, पी I D zero है, ठीक है। तो अब ये पी I D zero है तो क्या होगा, पी I D zero है तो मतलब ये child process, ये जो फंक्शन है इसको कॉल करेगा। तो ये चाइल्ड वाला कौन सा रन कराएगा स्टेटमेंट, ये फंक्शन को कॉल करेगा, ये स्टेटमेंट रन कराएगा। और पेरेंट वाला में क्या है, पेरेंट तो ये पी I D तो इक्वल टू ज़ीरो है नहीं, तो क्या होगा, ये एल्स पार्ट रन कराएगा, तो ये क्या होगा, पेरेंट प्रोसेस को कॉल करेगा। ये जो फंक्शन है पेरेंट प्रोसेस फंक्शन कॉल करेगा, चाइल्ड क्या है, child process function call करेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों प्रोग्राम क्या है, क्रिएट होने के बाद जब चाइल्ड जब क्रिएट हो गया तो उसके बाद दोनों जो प्रोग्राम है, दोनों जो child process और पेरेंट प्रोसेस है, दोनों क्या है, एक दूसरे से इंडिपेंडेंट रन कर रहा है। यहाँ पे देखिए child function execute करा रहा है ये कंडीशन के बेसिस पे कि पी I D zero है, क्योंकि चाइल्ड को क्या मिलता है, ज़ीरो मिलता है फोक से, ठीक है। और इसको क्या मिलता है, इसका इसका वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो, मतलब ये चाइल्ड का जो आईडी होता है वो मिलता है इसको। तो यहाँ पे अगर कंपेरिजन करेगा दोनों क्या होगा, पहले यही स्टेटमेंट यूज करेगा, if P I D equal to zero, P I D equal to zero. तो इसको, इसके लिए क्या हो जाएगा, ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगा, तो ये एल्स पार्ट एग्जीक्यूट होगा और ये पेरेंट वाला जो प्रोसेस है, पेरेंट प्रोसेस, ये फंक्शन कॉल करेगा, ये क्या करेगा, child process. तो आप देख सकते हैं कि दोनों बेसिकली क्या होता है कि क्रिएट होने के बाद दोनों क्या होता है, दोनों प्रोग्राम इंडिपेंडेंट है, ठीक है। ये कैसे एग्जीक्यूट हो रहा है, ये कैसे एग्जीक्यूट हो रहा है, दोनों का, दोनों का एक दूसरे से कोई लेना देना नहीं है, दोनों एक दूसरे को किसी भी तरीके से वो अफेक्ट नहीं करता है, ठीक है। तो इस तरीके से बेसिकली ये प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है, ठीक है।
तो यहाँ पे ये चाइल्ड प्रोसेस रन हो रहा है, यहाँ पे पेरेंट हो रहा है। तो ये कहने का मतलब ये है कि दोनों प्रोग्राम बेसिकली क्या है, दोनों प्रोसेस अब इंडिपेंडेंट हो गया। इवन दो कि child has created, parent has created child, child कैसे क्रिएट करेगा पेरेंट? सो पेरेंट ने चाइल्ड को क्रिएट किया है, लेकिन एक बार जब ये चाइल्ड क्रिएट हो गया तो इसका पेरेंट से कोई लेना देना नहीं है। पेरेंट में कुछ भी हो रहा हो, किसी भी तरीके का एग्जीक्यूशन हो रहा है, चाइल्ड उससे अफेक्टेड है। चाइल्ड में किसी भी तरीके का एग्जीक्यूशन हो रहा है, पेरेंट उससे इंडिपेंडेंट है। तो दोनों बेसिकली इंडिपेंडेंट प्रोसेस है। आप समझ सकते हैं कि ये दोनों का एक दूसरे से कोई लेना देना नहीं है, इवन दो कि ये चाइल्ड प्रोसेस पेरेंट का क्लोन है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। इसी तरीके से हम लोग कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो एक एग्जांपल यहाँ पे लेते हैं। तो यहाँ पे क्या किया है कि एक प्रोग्राम रन कराया है C में, ठीक है। हमने यहाँ पे system Call किया, फोर्क system Call. तो इसके बाद क्या होगा कि ये जो पेरेंट होगा वो एक चाइल्ड क्रिएट करेगा, ठीक है। ये पेरेंट प्रोसेस चाइल्ड प्रोसेस को क्रिएट करेगा, ठीक है। अब क्रिएट करने के बाद क्या होगा, हमारे पास दो प्रोसेस हो गए, एक पेरेंट हो गया, दूसरा चाइल्ड हो गया। अब दोनों प्रोसेस क्या होंगे, एक साथ रन करेंगे। अब दोनों प्रोसेस का नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन कौन सा होगा, वो इंस्ट्रक्शन जो इस system Call के बाद है। तो system Call के बाद कौन सा इंस्ट्रक्शन है, प्रिंट एफ। तो ये क्या प्रिंट कर रहा है, यूजिंग फोर्क system Call. तो क्या होगा, चाइल्ड भी क्या करेगा, इसी स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट कराएगा, ठीक है। इसका बेसिकली क्या होगा, दो कॉपी बन जाएगा। ये जो प्रोग्राम लिखा है इसका दो कॉपी बनेगा, ठीक है। एक पेरेंट रन कराएगा, एक क्या होगा, चाइल्ड रन कराएगा। तो पेरेंट रन कराएगा एक, और दूसरा क्या कराएगा, चाइल्ड कराएगा, ठीक है। अब कौन सा इंस्ट्रक्शन दोनों का होगा नेक्स्ट, तो दोनों का प्रोग्राम काउंटर क्या होता है, सेम होता है। और उसमें क्या होगा, नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो इस system Call के बाद होता है वो दोनों रन कराते हैं। तो इसके बाद कौन सा स्टेटमेंट है, वो प्रिंट एफ स्टेटमेंट है। तो दोनों क्या करेगा, इस स्टेटमेंट को रन कराएगा। तो पहले पेरेंट रन कराएगा तो क्या करेगा, ये प्रिंट करेगा यूजिंग फोर्क system Call, और फिर ये रिटर्न जीरो आ जाएगा तो क्या होगा, पेरेंट टर्मिनेट कर जाएगा। उसी तरह से चाइल्ड भी इसी को रन कराएगा यूजिंग फोर्क system Call, फिर रिटर्न जीरो आएगा तो ये चाइल्ड टर्मिनेट कर जाएगा, ठीक है। सो दोनों बेसिकली क्या करेंगे, पेरेंट भी यही मैसेज प्रिंट कराएगा और टर्मिनेट कर जाएगा, चाइल्ड भी यही मैसेज प्रिंट कराएगा, टर्मिनेट कर जाएगा। तो आउटपुट आपको क्या मिलेगा, जैसे यहाँ रन कराया इसी प्रोग्राम को, हमने टेस्ट फोर प्रोग्राम इसको बनाया था, ठीक है। तो हमने इसको रन कराया, कंपाइल कराया, कंपाइल कराने के बाद रन कराया, तो देखिए ये मैसेज प्रिंट कर रहा है यूजिंग फोर्क system Call. ये पेरेंट ने प्रिंट कराए होंगे या चाइल्ड ने, हमें नहीं मालूम है, ठीक है। दूसरा क्या है, यूजिंग फोर्क system Call, ठीक है। तो एक मैसेज प्रिंट कराया है चाइल्ड ने, दूसरा कराया है पेरेंट ने, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि बेसिकली इसके बाद का जो स्टेटमेंट है वो दो बार एग्जीक्यूट हुआ, एक चाइल्ड ने कराया है, दूसरा पेरेंट ने कराया है, ठीक है। तो आज इतना ही, नेक्स्ट हम लोग कुछ प्रॉब्लम सोल्व करेंगे फोर्क का यूज करके। Thank you.